दुनिया में हर साल 7 अरब से ज्यादा नर चूजों को श्रेडिंग मशीनों में कुचलकर या गैस चैम्बर में डालकर मार दिया जाता है, वो भी अंडे से बाहर निकलने के बाद 24 घंटे के भीतर। ये हमारे इंडस्ट्रियल एग और मीट प्रोडक्शन का क्रूर चेहरा है। धरती पर फिलहाल इंसान की आबादी 7.8 अरब है, लेकिन मुर्गियों की 23 अरब से ज्यादा। ये सारी मुर्गियां इंसान की भूख या उसके पालतू जानवरों की भूख मिटाने के लिए पाली जाती हैं। इस मास प्रोडक्शन में गड़बड़ होने पर कई बार बर्ड फ्लू जैसी महामारियां भी सामने आती हैं। इंटरनेशनल एग कमीशन आईईसी के एक डाटा के मुताबिक 2018 में पूरी दुनिया में जितने अंडों की खपत हुई, अगर उन्हें हर इंसान में बांटा जाए तो हर किसी को 161 अंडे मिलेंगे। चीन, अमेरिका, यूरोपीय संघ और भारत दुनिया में अंडों के सबसे बड़े प्रोड्यूसर हैं। वहीं पोल्ट्री उद्योग के अगर मांस की बात करें तो उसकी खपत है 130 अरब किलो, यानी अगर उस मांस को हर व्यक्ति में बांटा जाए तो साल भर में एक आदमी की प्लेट में साढ़े सोलह किलो मांस आएगा, चिकन आएगा। पोल्ट्री उद्योग ये दुनिया की सबसे बड़ी meat industry है। मुर्गियों की सप्लाई लगातार बनी रहे, इसीलिए हर साल अरबों अंडों को हैचिंग के लिए रखा जाता है। अंडे मुर्गियां नहीं बल्कि मशीनें सेकती हैं और जैसे ही अंडों से चूजे निकलते हैं वैसे ही मेल और फीमेल चूजों को अलग कर दिया जाता है। मादा चूजों को अलग कर फौरन पोल्ट्री फार्मों में भेज दिया जाता है। आगे चलकर इनमें से कई अंडे देंगी और बाकी ज्यादातर 4 से 7 हफ्तों के भीतर मांस के लिए तैयार होने वाली बॉयलर मुर्गियां कहलाएंगी। लेकिन नर चूजों का क्या? उनका शारीरिक विकास तो मुर्गियों के बराबर तेजी से नहीं होता है, इसीलिए पोल्ट्री उद्योग उन्हें बोझ समझता है। अंडे से बाहर निकलते ही ज्यादातर नर चूजों को एक कन्वेयर बेल्ट पर डाल दिया जाता है, जहां एक मिक्सर जैसी श्रेडिंग मशीन उन्हें कुचलती चली जाती है। कुछ देशों में चूजों को कार्बन डाइऑक्साइड देकर यानी उनका दम घोटकर भी मारा जाता है। इस लिस्ट से पता चलता है कि किन देशों में सबसे ज्यादा नर चूजे मारे जाते हैं। Germany में 4.5 करोड़, स्पेन में 3.5 करोड़, यूके में 3 से 4 करोड़, ऑस्ट्रेलिया में 1.2 करोड़, हॉलैंड में 4.5 करोड़, कनाडा में 2.2 करोड़ और बेल्जियम में 1.2 करोड़। भारत में आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के कुछ पोल्ट्री फार्मों से भी ऐसी रिपोर्टें आ चुकी हैं।
नर चूजों को इस तरह से मारने की प्रैक्टिसेस पश्चिमी देशों में करीब 100 साल से जारी हैं, लेकिन अब भारी विरोध के बाद कई देश इस अमानवीय तरीके पर प्रतिबंध लगाने की तैयारी कर रहे हैं। स्विट्जरलैंड तो 2019 में ही कुचलकर मारने पर प्रतिबंध लगा चुका है। वहीं Germany में अब एक ऐसी लेजर टेक्नोलॉजी पर काम चल रहा है जिसके तहत भ्रूण के अंदर ही लिंग की पहचान कर ली जाएगी और नर भ्रूण को वहीं खत्म कर दिया जाएगा। इस तकनीक को ऑक्सोसेक्सिंग कहा जा रहा है। Germany के अलावा इस तकनीक पर अमेरिका, फ्रांस, स्पेन, हॉलैंड और ब्रिटेन में भी काम चल रहा है। Germany 2022 से नर चूजों को मारने पर पूरी तरह प्रतिबंध लगा चुका है और इस तकनीक के जरिए बाकी देश भी ऐसा ही करने की राह पर है। अगर हम अपने आसपास मौजूद बुजुर्गों से पूछें कि आज से 20 साल पहले वो कितने अंडे खाया करते थे या कितना चिकन खाया करते थे, तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारे खाने पीने की आदतें किस हद तक बदल चुकी हैं। आज के वीडियो में इतना ही। आपको ये जानकारी कैसी लगी, आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए अपनी राय। अगले वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आप लोगों से फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।